अब इस वेबसाइट में एक्चुअली टाइपिंग से रिलेटेड काम मिलते हैं, जिसमें आपको कुछ कंटेंट टाइपिंग करने के लिए दिया जाता है। यहाँ पर आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मई 2024 की लिंक मिल जाएगी, कंप्लीट नोट्स की लिंक मिल जाएगी। जैसे बारहवीं आपने कर लिया, बारहवीं के बाद अब ये लग रहा है कि यार चलो अभी तो कॉलेज भी चल रहा है और कुछ करने के लिए हमारे पास है नहीं, साथ में अपन कंप्यूटर का कोर्स एक कर लेते हैं। जो भी लोग dca pgdca कर रहे हैं, सबसे पहले इस वेबसाइट के बारे में जानकारी दे देता हूँ। वेबसाइट है सरकारी योजना डॉट स्टोर और इसके अंतर्गत आपको यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा mcu। देखिए यहाँ पर एक ऑप्शन दिख रहा है mcu, mcu ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मई 2024 की लिंक मिल जाएगी, कंप्लीट नोट्स की लिंक मिल जाएगी, साथ में DCA first sem videos, DCA second sem videos, PG first sem videos, PG second sem videos, इन सभी की लिंक आपको यहां पर मिल जाएगी। अब इन सभी लिंक पर बहुत जल्द वीडियोस भी अपलोड हो जाएंगे। कंप्लीट नोट्स अगर आप लेना चाहते हैं तो नोट्स के लिए यहां पर यह जानकारी दी गई है, इसके माध्यम से आप नोट्स ले सकते हैं। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की बात करें तो यहां पर जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आने वाली परीक्षा में आपको देखने को मिल सकते हैं उन सभी की पीडीएफ फाइल यहां पर दी गई है। साथ में कुछ ओल्ड क्वेश्चन पेपर भी यहां पर अपडेट हो रहे हैं। तो ये वेबसाइट आपके बहुत काम की है। इस वेबसाइट के अंतर्गत mcu वाले ऑप्शन में आपको dca pgdca से रिलेटेड कंटेंट मिल जाएगा। साथ में जॉब अपडेट वाले ऑप्शन पे अगर आप जाते हैं तो कौन सी रिसेंट अभी वैकेंसी आई हुई है उसके बारे में भी जानकारी यहां पर आपको अपडेट मिलती रहेगी। तो वेबसाइट में विजिट जरूर कीजिएगा। चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। आज के वीडियो में बात करने वाले हैं कि डीसी और pgdca करने के बाद एक्चुअली में क्या जॉब लगती है, लेकिन उसके बाद की बात बाद में करेंगे। पहले बात करते हैं कि dca या pgdca का कोर्स क्यों करते हैं। दो वजह होती है। देखिए, एक तो वो लोग करते हैं dca pgdca का कोर्स, जैसे बारहवीं आपने कर लिया, बारहवीं के बाद अब ये लग रहा है कि यार चलो अभी तो कॉलेज भी चल रहा है और कुछ करने के लिए हमारे पास है नहीं, साथ में अपन कंप्यूटर का कोर्स एक कर लेते हैं। एक तो ये रीजन होता है। दूसरा रीजन ये होता है, कई लोग होते हैं जो जॉब में होते हैं, जैसे pgdca जो करते हैं ग्रेजुएशन के बाद करते हैं, तो वो लोग जॉब में हैं। अब जॉब करते करते वो चाहते हैं कि भाई हमारा पीजी का कोर्स भी हो जाए, pgdca हो जाए, हमारे पास एक डिप्लोमा और एक्स्ट्रा हो जाएगा, ताकि हमको जॉब में थोड़ा सा बेनिफिट मिल जाएगा, प्रमोशन में थोड़ा सा काम आ जाएगा। तो इस कारण से लोग करते हैं। तो ये दो वजह है जिस कारण से लोग dca या pgdca का कोर्स कर रहे हैं। इसके बाद अब बहुत सारे लोग हैं जो इस कोर्स करने के बाद क्या करेंगे उसके बारे में बात करते हैं। तो उसके बाद क्या करना है, या तो sarkari naukri ki taiyari करेंगे dca या pgdca का कोर्स करने के बाद, या तो सरकारी नौकरी की तैयारी करोगे या प्राइवेट जॉब के लिए आवेदन करोगे, या तीसरा कंडीशन आ जाता है कि भैया इससे रिलेटेड बिजनेस स्टार्ट कर दोगे। बिजनेस स्टार्ट करने का मतलब IT related, computer related business, जैसे कि एमपी ऑनलाइन की दुकान खोल ली अपन ने, सीएससी का काम चालू कर दिया, या बैंकिंग रिलेटेड सर्विस आपने स्टार्ट कर दी, एक शॉप आपने ऑनलाइन से संबंधित काम की खोली जिसमें कंप्यूटर से संबंधित काम होता है। तो dca या pgdca करने के बाद ये तीन चीज में आप जाते हैं, सरकारी नौकरी की तरफ, प्राइवेट जॉब की तरफ, या इस प्रकार के बिजनेस की तरफ। अब आपने किस वजह से dca या pgdCA का कोर्स किया और आने वाले समय में आपका क्या प्लान है, कमेंट करके हमको जरूर बताओ। अब सुनो सच्चाई, दोनों प्रकार की बात करेंगे। देखो अपन नौकरी के लिए भी बोलेंगे, बिजनेस वालों के लिए भी बोलेंगे। चाहे बात नौकरी की हो चाहे बात बिजनेस की हो, इन दोनों कंडीशन में काम क्या आता है? काम आता है आपका टैलेंट। टैलेंट मतलब आपको जो नॉलेज है वही काम आता है, उसके अलावा और कुछ काम आएगा नहीं। हाँ, लेकिन नौकरी की अगर बात करो तो नौकरी में, नौकरी इस प्रकार से है, जैसे आप ये समझो कि भाई एक रूम है, उसके बाद एक और रूम है, दो रूम है, ठीक है। अब दो रूम में क्या होता है, दरवाजे दो लगे हुए हैं। आपने पहले दरवाजे से एंट्री की तो पहले दरवाजे में जो दरबान खड़ा है वो आपको आपकी मार्कशीट देख के अंदर जाने दे रहा है। वो बोल रहा है कि भैया अगर आपने बारहवीं किया है, आपने कंप्यूटर कोर्स किया है, तभी हम आपको पहले कमरे में जाने देंगे। तो आपने वहां पर दिखा दी कि हाँ मैंने बारहवीं किया हुआ है, मैंने pgdCA या dca का कोर्स किया हुआ है। अब उस व्यक्ति ने वो मार्कशीट देख ली और आपको अंदर जाने दिया। अब सेकंड दरवाजे के बाद जो काम आएगा वो काम आएगा आपका नॉलेज, आपका टैलेंट, आपको क्या आता है, आपको क्या नहीं आता है, ठीक है। तो ये जो मार्कशीट, डिप्लोमा, डिग्री जितनी भी चीजें होती हैं, ये आपको किसी जॉब की एंट्री के लिए पहला आप बोल सकते हो उसका एंट्री पॉइंट है कि अगर आपके पास मार्कशीट है, आपके पास एलिजिबिलिटी है उस चीज को लेकर, तो आप उस वैकेंसी के लिए एलिजिबल तो हो गए, आप उसके लिए आवेदन तो आपने कर दिया, आप वहां तक पहुंच तो गए, लेकिन अब उसके बाद उस जॉब को लेने के लिए आपके अंदर टैलेंट होना चाहिए, आपके अंदर वो बात होनी चाहिए, वो नॉलेज होना चाहिए जिसके माध्यम से आपको वो जॉब मिलने वाली है। तो अधिकतर लोग आज के समय में फोकस किस चीज पे करते हैं कि भैया हमारा कोर्स कंप्लीट हो जाए, हमको मार्कशीट मिल जाए, हमको डिप्लोमा मिल जाए, उसके बाद हम अपना देख लेंगे। अब गलती यहीं से होती है। अगर आप इसी सोच के साथ कोर्स को करते हैं कि हम केवल डिग्री मिल जाए, डिप्लोमा मिल जाए और हम इसके बाद अपना नया काम, नौकरी के लिए हम आवेदन करेंगे, उसके बाद हम तैयारी करेंगे, उसके बाद हम अलग से सीखेंगे। अब बहुत सारे लोग ऐसे भी आते हैं हमारे पास जिन्होंने डिग्री डिप्लोमा सब किया हुआ है, लेकिन बोलते हैं कि सर अब मुझे जॉब करनी है तो मुझे ये सिखा दो कि अब मुझसे मुझसे ये नहीं आता, मुझे ये बता दो ये कैसे होता है। तो यही चीज जब आप कोर्स कर रहे हो तभी कर लो, तब और अच्छी बात है, आपका समय बच जाएगा, आपका समय वेस्ट नहीं होगा और जो आप काम कर रहे हो उस काम का आपको एक्चुअल फल मिल जाएगा। तो आज के समय में जो dca pgdCA का कोर्स कर रहे हैं ना, वो अलग सोच के साथ कर रहे हैं, लेकिन आपको अपनी सोच बदलनी है, आपको अपने नॉलेज के लिए पढ़ना है। आपको जो भी चीज आप कर रहे हो आप उसको थोड़ा सा समझ के अगर पढ़ लोगे तो वो आगे आपको बहुत काम आएगा और आपके जॉब के लिए ही हेल्पफुल रहेगा। तो dca pgdCA के बाद नौकरी तो है, लेकिन नौकरी उनके लिए मुख्य रूप से है जिनको नॉलेज है, जिनको काम आता है, उनके लिए बहुत सारी जॉब है। अब जैसे एक वैकेंसी के बारे में मैं आपको बताता हूँ, आज के समय में अभी रिसेंटली बहुत सारे बच्चे ऐसे थे जो मुझसे कनेक्ट हुए इस चीज को लेकर। एक वेबसाइट है H I G hire in global. अब इस वेबसाइट में एक्चुअली टाइपिंग से रिलेटेड काम मिलते हैं, जिसमें आपको कुछ कंटेंट टाइपिंग करने के लिए दिया जाता है और टाइपिंग का प्रोजेक्ट आपको देते हैं और टाइपिंग करने के बाद आपको इसके बदले में कुछ पैसे दिए जाते हैं। अब बहुत सारे लोग मुझसे इस चीज को लेकर कनेक्ट हुए, मैंने यूट्यूब पर भी इससे रिलेटेड बहुत सारे वीडियोस देखे कि कहीं ये फ्रॉड तो नहीं है, कहीं कुछ ऐसा है तो नहीं। तो मुख्य रूप से इसमें कहानी ये आती है ओवरऑल कि इसमें आपको सबसे पहले तो अपनी डिटेल ये आपसे मांगते हैं और डिटेल के साथ आपसे टाइपिंग सर्टिफिकेट मांगते हैं, अगर आपके पास टाइपिंग सर्टिफिकेट है तो ठीक है, नहीं है तो फिर आपको पाँच सौ रुपए इनको पे करना पड़ता है अलग से एग्जाम के लिए, और अगर आप वो नहीं देना चाहते तो आप अलग से टाइपिंग सर्टिफिकेट भी ले सकते हैं और उसके माध्यम से आप अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद ये आपको बाय ईमेल पूरी जानकारी होती है, बाय ईमेल ये आपको प्रोजेक्ट देते हैं कि भाई आपको टाइपिंग से रिलेटेड काम करना है, आप उनको टाइप करके वो डेटा देते हो, फिर उसके हिसाब से अर्निंग होती है। तो यूट्यूब में आपको बहुत सारे ऐसे वीडियोस मिल जाएंगे जिसमें इसके बारे में बहुत सारी जानकारी भी मिल जाएगी। आ, कुछ लोग कहते हैं कि भाई ये देते नहीं हैं, कुछ लोग कहते हैं कि नहीं एक्चुअली में उनको पेमेंट इनके माध्यम से रिसीव हुई है। और सबसे बड़ी बात, आपको अपनी जेब से इसमें पैसे नहीं लगाने होते हैं, आपको सिर्फ इसमें जो काम दिया जाता है उसके हिसाब से आपको काम करना है। तो इनिशियल स्टेट, स्टेज पर अगर आप करना चाहें तो आप इससे रिलेटेड काम कर सकते हैं। अब रही बात टाइपिंग सर्टिफिकेट अगर आपके पास नहीं है तो आप हमसे बहुत समय से जुड़े हैं, आपको जानकारी होनी चाहिए कि हमारी संस्था के माध्यम से भी टाइपिंग सर्टिफिकेट प्रोवाइड करवाए जाते हैं। और अगर आपके पास टाइपिंग सर्टिफिकेट नहीं तो यहाँ पर ये जो वेबसाइट है इसी में आप जाएंगे, देखिए कोर्स ऑप्शन भी दिया है। कोर्स में जाने के बाद यहाँ पर नीचे जाओगे तो आपको यहाँ पर हिंदी इंग्लिश टाइपिंग सर्टिफिकेट भी मिल जाएगा। तो इसे भी आप ज्वाइन करके टाइपिंग सर्टिफिकेट आसानी से यहाँ से ले सकते हैं। तो आने वाले समय में मई में एग्जाम आप सभी के होने वाले हैं, एग्जाम की तैयारी अभी से कीजिए। नोट्स के लिए आपको जानकारी दी गई है, नोट्स अगर आप लेना चाहते हैं तो नोट्स के लिए प्रोसेस बताई गई है। स्वस्थ रहिए, सुरक्षित रहिए, मिलते हैं अगले वीडियो में।